पद्मजा जी, मुझे लगता है कि स्मृति ईरानी जी ने जो शब्द कहा है, चर्चा उससे शुरू होनी चाहिए कि कांग्रेस पार्टी को लग गया है क्या कि अकेले वो मोदी जी को चुनाव नहीं हरा सकते। ये उनका बयान है जो अभी मैंने आपके पैकेज में सुना।
जी।
तो मुझे अचानक ख्याल आया कि क्या भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी और आरएसएस का डर फिर किस बात का है? वो जीतन राम मांझी के साथ या मुकेश सहनी के साथ इसीलिए अलायंस करने गए कि वो बुरी तरह से हार रहे हैं चुनाव और उनके सत्ता की विदाई हो रही है, ऐसा मान लिया जाए। और शायद यही कारण है, इसीलिए बिहार में वो जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी के साथ गठबंधन में आए हैं। एक दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह कि बड़ी चर्चा हुई कि अपोजिशंस की मीटिंग हो रही है, क्यों हो रही है, उसमें दूल्हा कौन है, बाराती कौन है, फूफा क्यों नाराज हुए, बड़े सारे मेम्स सुनने देखने को मिले हैं और हो सकता है इस चर्चा में आगे फिर सुनने को मिले। लेकिन शायद आप एक लाइन कहना भूल गई कि जितने भी लोगों ने बयान दिया उसमें एक चीज बिल्कुल कॉन्क्रीट थी कि 2024 लोकसभा का चुनाव नरेंद्र मोदी जी के अभिमान, घमंड, तानाशाह के खिलाफ भारत की जनता लड़ रही है, महंगाई के खिलाफ भारत की जनता लड़ रही है, बेरोजगारी के खिलाफ भारत की जनता लड़ रही है, सामाजिक जो अस्थिरता फैली हुई है कि ये कह देना कि we the people we believe into democracy, ऐसा नहीं होता है। जैसे ना अमेरिका का एक मैं इंसिडेंस आपको याद दिला रहा हूं Padmaja ji, black lives matter, ये बड़ा अच्छा वहां चला था। क्यों चला था? क्योंकि एक गोरे अधिकारी ने एक काले व्यक्ति को अपने बूट से या जूतों से मारकर उसको मार दिया, रोड पे, सोशल मीडिया, अखबारों पे दिखा। चुनाव के बाद मुझे आज भी याद है कि पूरा बाइडेन प्रशासन उस व्यक्ति के छोटी बेटी के सामने घुटनों पे बैठा हुआ था। वो था लोकतंत्र।